फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे विक्टोरियन पोइट Robert Browning की एक फेमस पोएम के बारे में जिसका नाम है My Last Duchess. ये पोएम 1842 में लिखी गई थी। पोएम 56 लाइंस की है और कपलेट फॉर्म में बांटी गई है। तो पोएम की राइमिंग स्कीम भी कुछ ऐसी ही है, A A B B C C. Friends, जैसा कि मैंने कहा, ये पोएम एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। इस पोएम में एक स्पीकर हैं जो हैं ड्यूक ऑफ फेरारा। वो एक पेंटिंग दिखाते हैं जो कि उनकी पिछली वाइफ की थी और वो ही उनकी लास्ट Duchess थी। यहाँ वो उस पेंटिंग के थ्रू अपनी फॉर्मर वाइफ के बारे में बता रहे हैं कि उसकी क्या क्वालिटीज़ थी और ये सारी चीज़ें वो किससे डिस्कस कर रहे हैं, तो अपनी अगली होने वाली जो वाइफ है उसके रिलेटिव से। इस पोएम से पता चलता है कि ड्यूक ऑफ फेरारा जो हैं उनका नेचर कैसा है। पोएम की थीम भी कुछ ऐसी ही है, objectification of women, control and manipulation और साथ ही सोशल स्टेटस, यानी किस तरह से वुमेन पर कंट्रोल किया जा रहा है, उनका हंसना पसंद नहीं है, दूसरों से बात करना पसंद नहीं है, किस तरह उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है और साथ ही सोसाइटी में एक स्टेटस मेंटेन करना है कि वो ड्यूक हैं। इस तरह की चीज़ों को इस पोएम में डिस्कस किया गया है। अब अगर बात करें पोएट की तो Robert Browning एक विक्टोरियन पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 7 मई 1812 में और उनकी डेथ हुई थी 12 दिसंबर 1889 में। उन्होंने फेमस पोएट एलिजाबेथ बैरेट से शादी की थी, जिसके बाद वो एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग बन गई। Robert Browning को मास्टर ऑफ ड्रामेटिक मोनोलॉग कहा जाता है। उनकी पोएम्स में ये देखने को बहुत मिलता है। साथ ही बात करें उनकी फेमस वर्क्स की तो उसमें Pied Piper of Hamelin, Men and Women, The Ring and the Book, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। That's my last Duchess painted on the wall. यहाँ पर जो स्पीकर हैं जो कि ड्यूक ऑफ फेरारा हैं, वो अपने गेस्ट से कह रहे हैं कि ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं इस दीवार पर, वो किसकी है? मेरी लास्ट Duchess की, मेरी पुरानी जो वाइफ थी उसकी है। Looking as if she were alive, और ऐसी लग रही है मानो वो अभी भी जिंदा हो, यानी मेरी वाइफ की डेथ ना हुई हो, इतनी लाइवली वो पेंटिंग है। I call that a piece of wonder now. और मैं ही क्या कहता हूँ कि ये जो पेंटिंग है वो एक वंडरफुल पीस ऑफ आर्ट है, यानी इतनी ब्यूटीफुल ये पेंटिंग है जिसमें जो मेरी वाइफ है वो ऐसी लग रही है मानो वो सामने साक्षात खड़ी हो।
Fra Pandolfo's hands worked busily a day and there she stands. अब ये फ्रा पेंडोल्फ जो है ये उस आर्टिस्ट का नाम है जिसने ये पेंटिंग बनाई है। तो यहाँ ये ड्यूक कह रहे हैं कि उसके हाथों ने एक दिन तक बहुत कड़ी मेहनत की और फिर ये पेंटिंग बनी है। यहाँ पर इस पेंटिंग को लगाया गया है। तो ये जो पेंटिंग की खूबसूरती है वो मेरी वाइफ की नहीं बल्कि उस आर्टिस्ट, उस फ्रा पेंडोल्फ के हाथों की कामयाबी के कारण है। Will't please you sit and look at her. और अब वो अपने गेस्ट से कह रहे हैं कि क्या आप, आप प्लीज़ बैठिएगा और उसे देखिएगा, मेरी वाइफ की इस पेंटिंग को देखिएगा। I said, Fra Pandolfo by design, for never read strangers like you that pictured countenance. अब ये जो ड्यूक फेरारा हैं वो आगे कहते हैं कि मैंने आपको इस पेंटर का नाम इसलिए बताया क्योंकि अक्सर ये जो स्ट्रेंजर्स हैं वो जब इस पिक्चर को देखते हैं तो इसकी ये जो कॉन्टिनेंस है, इसकी जो चार्म है, the depth and passion of its earnest glance, और साथ ही जितना ये पैशनेट लगता है, जितनी गहराई नज़र आती है एक झलक में इस पेंटिंग को देखने में, तो वो इसमें डूब से जाते हैं। यानी इतनी सुंदर ये पेंटिंग है कि अक्सर जो अजनबी इस पेंटिंग को देखते हैं वो सोच में पड़ जाते हैं कि अरे इस ड्यूक की पुरानी वाइफ कितनी सुंदर होगी। लेकिन सच्चाई ये है कि ये जो पेंटर है उसने इतनी अच्छी पेंटिंग बनाई है, मेरी वाइफ उतनी सुंदर नहीं थी। But to myself they turned, since none puts by the curtain I have drawn for you but I. लेकिन फिर वो सभी लोग जो मेरी वाइफ की पेंटिंग को देखते हैं वो मेरी तरफ मुड़ते हैं। वो क्यों? क्योंकि मैं वापस से उस तस्वीर पर वो पर्दा लगा देता हूँ जिसकी डोर कहाँ है, सिर्फ और सिर्फ मेरे पास है। यानी मैं तब तक ही उस पेंटिंग को लोगों को देखने देता हूँ जब तक मैं चाहता हूँ। उसकी डोर मेरे हाथ में है और जैसे ही वो तस्वीर छिप जाती है लोग मेरी तरफ देखने लगते हैं कि अरे ये किसकी पेंटिंग थी, इतनी सुंदर है, इस तरह की बातें करते हैं। And seemed as they would ask me, if they durst, how such a glance came there. और फिर वो लोग मुझे देखकर कुछ इस तरह से कहते हैं कि आखिर उस पेंटिंग में उस चेहरे पर ऐसी चमक कैसे आई, ये जो एक्सप्रेशन है उस चेहरे पर, जितनी वो सुंदर दिख रही है, आखिर ऐसा कैसे हुआ। अगर उनकी हिम्मत होती है इस तरह के सवाल करने की तो वो मुझसे ये सवाल ज़रूर कहते हैं। So not the first are you to turn and ask thus. तो इसलिए ऐसा पूछने वाले आप पहले नहीं हैं, मुझसे पहले भी लोगों ने मेरी पुरानी वाइफ की खूबसूरती के बारे में, उसके इस एक्सप्रेशन के बारे में पूछा है।
Sir, 'twas not her husband's presence only called that spot of joy into the Duchess cheek. अब यहाँ पर वो क्या कहते हैं कि सर मैं आपको पहले ही ये बात बता दूँ कि उसके हस्बैंड के प्रेजेंस से, यानी मेरे आ जाने से उसके चेहरे पर ये स्पॉट, ये जो ब्लश हो जाता है चेहरे पर, वो नहीं आता था। यानी सिर्फ मुझे देखकर ही मेरी जो वाइफ है वो खुश नहीं होती थी, उसके खुश होने के बहुत सारे कारण होते थे। और आगे अब पोएट एग्जाम्पल देते हैं। Perhaps Fra Pandolfo chanced to say her mantle laps over my lady's wrist too much. अब हो सकता है ये जो पेंटर था फ्रा पेंडोल्फ, उसने उसे कॉम्प्लीमेंट किया होगा कि उनका जो मैंटल है, जो शॉल है, वो उनकी बाहों पर कुछ ज़्यादा ही पड़ा हुआ है, कुछ ज़्यादा ही उसने उन्हें ढक कर रखा है। और paint must never hope to reproduce the faint half flush that dies along her throat. या शायद उसने कहा होगा कि ये जो मेरे रंग हैं ये कभी भी आपके चेहरे पर जो ब्लश है, जो हल्की सी जो ब्लश आपके गले के पास है, उसको कभी भी मैं पेंट से बना नहीं पाऊँगा, और इसलिए शायद वो इस तरह के एक्सप्रेशन दे रही होगी, शर्मा रही होगी। यानी ये जो ड्यूक फेरारा है वो कहना चाह रहे हैं कि मेरी वाइफ के पास शर्माने के, ब्लश करने के बहुत रीज़न थे। सिर्फ मुझे देखकर वो नहीं शर्माती थी, कोई थोड़ा कॉम्प्लीमेंट कर देता था तो उसमें भी खुश हो जाती थी, शर्मा जाती थी। Such stuff was courtesy, she thought, and cause enough for calling up that spot of joy. अब ये जो मेरी वाइफ थी वो सोचती थी कि ये जो चीज़ें हैं ये कोर्टसी हैं, ये ज़रूरी हैं, और सिर्फ इतना सोच कर ही उसके चेहरे पर वो मुस्कान आ जाती थी, खुशी आ जाती थी, वो ब्लश कर देती थी। यानी मेरी वाइफ को प्लीज़ करना बहुत ही आसान था। She had a heart, how shall I say, too soon made glad. उसके पास एक दिल था, और अब मैं आपको कैसे बताऊं, वो दिल ऐसा था जो बहुत ही जल्दी खुश हो जाता था। यानी एक क्वीन की जो क्वालिटी होनी चाहिए, उसे जल्दी खुश नहीं होना चाहिए, ऐसी क्वालिटी मेरी वाइफ में नहीं थी। एक छोटे कॉम्प्लीमेंट पे भी वो खुश हो जाती थी। टू ईजीली इम्प्रेस्ड, और बहुत ही जल्दी वो इम्प्रेस भी हो जाती थी। She liked whatever she looked on and her looks went everywhere. यानी उसे जो भी पसंद आता था, वो जो भी चीज़ें देखती थी उसे वो चीज़ें पसंद आ जाती थी, और उसकी नज़रें जो थी वो हर जगह जाती थी। यानी उसे हर एक चीज़ पसंद था, जो चीज़ वो देखती थी उसे वो पसंद आ जाती थी। तो लाइक करने के लिए कोई बहुत ऊंचा लेवल नहीं था उसका। Sir, it was all one, उसके लिए सब कुछ एक ही जैसा था, वो हर चीज़ को देखकर एक ही समान खुश होती थी। My fever at her breast मेरा उसके सीने पर एक नज़र पड़ना, मतलब जब मैं उसे रोमांटिकली देखता था, चाहे वैसी कोई बात हो, the dropping of the daylight in the west, या जब शाम के समय में सूरज वेस्ट डायरेक्शन में डूबता था। The bough of cherries some official fool broke in the orchard for her, या एक चेरीज का बो, चेरीज जो फ्रूट होती हैं उसकी एक डाली तोड़कर कोई बेवकूफ़ उसके लिए लाया हो अपने बगीचे से, तो उससे भी वो उतनी ही खुश होती थी। The white mule she rode with round the terrace, और साथ ही जो सफ़ेद रंग के घोड़े पर बैठकर वो टेरेस पर घूमा करती थी। ये सारी चीज़ें उसे एक जैसी ही खुश करती थी। यानी चाहे वो मेरे साथ रोमांटिक हो रही हो, सूरज डूबता हुआ देख रही हो, कुछ फल खा रही हो या घोड़े पर सवार हो, उस वो हर एक चीज़ से एक ही जैसी खुश होती थी। यानी मैं उसके लिए कोई बहुत ज़्यादा स्पेशल नहीं था। All and each would draw from her alike the approving speech or blush at least. हर एक चीज़ को देखकर उसके चेहरे पर एक जैसी ही स्पीच आती थी, thank you इस तरह की बातें वो कहती थी, या कम से कम बिल्कुल एक जैसा वो ब्लश करती थी, शर्मा जाती थी। तो कोई भी चीज़ उसके लिए बहुत स्पेशल नहीं थी, सब कुछ उसे बहुत पसंद आता था। She thanked men, good, but thanked somehow, I know not how. वो लोगों का शुक्रिया करती थी, उन्हें thanks कहती थी, अच्छी बात है, पर कभी-कभी वो ऐसे शुक्रिया कहती थी कि मुझे समझ नहीं आता था। As if she ranked my gift of a 900 years old name with anybody's gift. वो ऐसे शुक्रिया कहती थी मानो मैंने जो उसे गिफ्ट दिया था वो सारी गिफ्ट उसके बराबर हो। मैंने उसे क्या गिफ्ट दिया? मैंने उससे शादी की, और ये मेरे पास जो 900 साल पुराना ड्यूक होने का नाम है वो नाम मैंने उसे दिया। उस मुझसे शादी करके वो डचेस बन गई, बहुत बड़ा गिफ्ट है ये, लेकिन उसके लिए ये गिफ्ट भी उसी बराबर का था जैसे कोई पेड़ के फल हों या घोड़े पर टहलना हो। कुछ भी स्पेशल नहीं था उसके लिए मेरे में। Who'd stoop to blame this sort of trifling. और इस तरह की मजाक के लिए कौन इतना झुककर बात करेगा। यानी शायद ये बात मैं अपनी वाइफ को समझाता कि तुम्हें मुझे इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, दूसरों की चीज़ों पर इम्पोर्टेंस नहीं देना है, लेकिन ये बात समझाने के लिए उतना नीचे झुककर मैं अपनी वाइफ से क्यों बात करूं। Even had you skill in speech which I have not, to make your will quite clear to such an one say. अगर फिर भी मान लो कि शायद मुझ में वो क्वालिटी होती कि मैं अच्छे से अपनी बात को कह सकता, मैं अपनी वाइफ के पास जाता और उससे सब कुछ कह सकता कि तुम जो कह रही हो वो गलत है।
Just this or that in you disgust me, here you miss or there exceed the mark. यानी मैं चाहता कि चाह करके तुम्हारी अपनी वाइफ को मैं कहता कि तुम्हारी ये जो क्वालिटी है ये मुझे डिसगस्ट करती है, इससे मुझे नफ़रत है, या मैं कहता कि ये जो तुम कर रही हो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है या बहुत कम हो रहा है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। And if she let herself be lessened so, और अगर उसने अपनी इन आदतों को कम होने दिया होता, nor plainly set her wits to yours forsooth and made excuse, ना कि वो ज़िद पर अड़ जाती और बहाने बनाती। यानी जब मैंने अपनी वाइफ को ये समझाया कि ये सारी चीज़ें उसे नहीं करनी चाहिए तो उसने मेरी बात नहीं मानी, बल्कि वो अड़ी रही, उसने बहाने बनाए कि नहीं वो जो कह रही है वो ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, even then would be some stooping and I choose never to stoop. तो भी ऐसा क्या होता, मुझे उसे ये सारी चीज़ें बताने के लिए झुकना पड़ता, मुझे उसके सामने अपनी बातों को रखना पड़ता, और मैं कभी नहीं झुकता हूँ। मैंने डिसाइड किया है कि मैं अपनी लाइफ में कभी नहीं झुकूँगा। O sir, she smiled no doubt whenever I passed her, but who passed without much the same smile. यानी सर मैं आपसे सच कहता हूँ, ये सच है कि जब भी वो मुझे देखती थी वो मुझे देखकर स्माइल करती थी, लेकिन यही स्माइल वो हर उस इंसान को करती थी जो उसके बगल से गुजरता था। कुछ भी स्पेशल नहीं था उस स्माइल में जो वो मेरी तरफ करती थी। This grew, I gave commands, then all smile stop together, there she stands as if alive. अब जब बात बहुत ज़्यादा बढ़ी तो मैंने कुछ कमांड्स किए, मैंने अपने सैनिकों से कुछ कहा और फिर सारी स्माइल्स रुक गए। अब वो वहाँ खड़ी है, ऐसी लगती है मानो वो जिंदा हो। यानी मैंने उसकी मुस्कान को रुकवा दिया, मैंने उसे मरवा दिया, अपनी खुद की वाइफ को मैंने मार डाला। और अब यहाँ पर बचा क्या है तो बस उसकी ये पेंटिंग जो ऐसी लगती है मानो बिल्कुल असली हो, वो जिंदा वहाँ खड़ी हो। Will't please you rise, we'll meet the company below then. तो अब आप उठेंगे, चलिए हम नीचे चलते हैं और नीचे में जो भी लोग खड़े हैं उनसे मिलकर आते हैं। इतनी बड़ी बात बताकर कि मैंने अपनी पिछली वाइफ को मार दिया, बहुत ही कैजुअली ये जो डूक हैं वो कहते हैं कि अब हम नीचे जाते हैं और बाकी के लोगों से मिलते हैं। I repeat, the count your master's known munificence. मैं आपको फिर से ये बात बताना चाहता हूँ कि ये जो काउंट हैं आपके मास्टर, जिनकी बेटी से मैं शादी करने वाला हूँ, वो बहुत ही ज़्यादा म्यूनिफिशेंस हैं, यानी बहुत उदार हैं, बहुत ज़्यादा जेनरस हैं, लोगों को बहुत पैसे देखते हैं, ये मैं जानता हूँ। Is ample warrant that no just pretence of mine for dowry will be disallowed, disallowed.
तो इनकी ये जो जनरोसिटी है, ये इस बात का सबूत है कि कोई भी बात, कोई भी डिमांड जो मैं डाउरी के लिए, दहेज के लिए करूँगा, उसे मना नहीं किया जाएगा। जो भी मैं चाहता हूँ वो मुझे ज़रूर दिया जाएगा। Though his fair daughter's self as I avowed at starting is my object. लेकिन मैं ये बात यहाँ बताना चाहता हूँ कि मुझे डाउरी में कोई बहुत दिलचस्पी नहीं है, बल्कि उनकी जो डॉटर है, जो बेटी है, उसमें मुझे दिलचस्पी है। मैं हमेशा से उससे पाना चाहता था। Nay we'll go together down sir. नहीं नहीं सर, अब हम दोनों बिल्कुल एक साथ नीचे जाएंगे। Notice Neptune though taming a sea horse through a rarity. यहाँ पर नोटिस कीजिए नेपच्यून को, वहाँ एक स्टैचू है गॉड ऑफ नेपच्यून का, जो कि क्या कर रहे हैं, एक सी हॉर्स को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। और बहुत ही रेयर पीस ऑफ आर्ट है ये, ऐसी जो स्टैचू है आपको जल्दी देखने को नहीं मिलेगी। Which Claus of Innsbruck cast in bronze for me. और ये किसने बनाया था? तो क्लॉज ऑफ इनसब्रुक एक बहुत ही फेमस इंसान थे, उन्होंने ब्रॉन्ज मेटल में मेरे लिए ये स्टैचू बनाया था। तो इस पर भी ज़रा नज़र डालिएगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में बेसिकली जो ड्यूक हैं वो अपनी वाइफ के बारे में बता रहे हैं कि कितनी सिंपल ऑर्डिनरी थी, अच्छी क्वालिटीज़ नहीं थी उसमें, बट बेसिकली वो ये दिखा रहे हैं कि वो कितने ज़्यादा कंट्रोल करने वाले, मैनिपुलेटिव थे और विमेन के लिए उनके मन में कोई रिस्पेक्ट नहीं है। तो फ्रेंड्स ये थी Robert Browning की पोएम My Last Duchess. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।